साथियों, आपने तो पहले की सरकारों के तौर तरीके भी देखे हैं खुद को भारत का भाग्य विदाता समझने वाले लोग कितनी बार अरुनाचन और नौसिस आये हैं इसकी तुन्ना से ही बहुत कुछ साफ हो जाता है आपके इस चौकिदार रहे हैं दिल्ली को आपके दिल से जोडने की कोशिश की है खायो और भेनो अरुनाचन प्रदेश सिब भारत का एक राज़वर नहीं है बलकि यह तो भारत की मजबुत धाल है यहां के आप सभी भाई भेन राष्टवा और राष्टभत्ति की परम प्रेणा लेकिन दुर्भागे से कॉंगरेस के नामदारों ने ना तो इसकी परवा की और नहीं आपकी आशाओं आकांचाओं को सन्मान दिया अरुनाचल को पहली बार रेल मैप पर लाने का सोफा गया आजादी के साथ दसक बाद इस चौकिदार को मिला अरुनाचल प्रदेश को एक्सप्रेश ट्रेइन से दिल्ली को सीधे जोडने का काम भी साथ दसक बाद संभव हो पाया जो बोगी बिल पूल बरसों से लटका हुआ था उसके बनने से पूर्वी जिलों के हजारों लोगों की इतानगर से दूरी सोला गंटे से घटकर चार पाँच गंटे ही रहे गए आजादी के साथ दसक बाद अरुनाचल को हवाई कनेक्टिविटी मिल पाई है पासीगाट और तेजू एरपोर्ट या फिर होलोंगी एरपोर्ट अरुनाचल प्रदेश में कनेक्टिविटी का तेजी से बिश्दार हो रहा है